नमस्कार इस्टुडेंट्स आपके अपनी यूटूब चैनल सी सी राद जी सियार चुरू कुलासेज में आपका स्वागत है आज का अपना टोपिक है और सास्तर वीशे के अंतरगते आज सीक संतुलन एंव सामाने संतुलन कि संतुलन का अर्थ है कि संतुलन क्या प्राइब है कि इत्किल वेजिया और सास्तर में अनेक जगे संतुलन की चाचा आती है जैसे उपभोक्ता संतुलन है उ bunny paad blueprint या अफ्रम का संतुलन है उद्योग का संतुलन है संतुलन किंमत है संतुलित विणमेदर है को सरंभाजार या पुण्जी बजार में संतुलन है मोतरी संतुलन है राजकोष ये संतूलन आदी यहीं संतूलन की चर्चार और साथ्तर में उती रहती है इसलिए संतूलन की उधारना से आमें परीचित होना बहुत जरूरी है संतूलन की उधारना हमें उस दिशा की ओर संकेत करती है कि निश्ट डाइरेक्शन की ऊवर हमेशंकेत करती है जिस तरफ है आर्थिक पर किरिये गत्ईमान होती है यहने आर्थिक कियी और जा रही है किस और कित्वान है संतुलन का मैत तो ये इसलिए नहीं है कि वह वास्त में प्राप्त हो जाता है बलकि इसलिए है कि उसकी तरफ जाने की एक प्रवत्ती होती रहती है उदान के लिए एक वस्तु की मांग उस विंदूबर निर्दारित होती है जहां मांग की मात्रा पूर्ती के पराबर हुजाती है उसे संदुलित कीमत कहती है पूर्ती वग करें यह हमारा मांग करें संदुलित कीमत कहती है जहां दोनों एक दूसरे को काटते हैं यह संदुलित है यह संदुलित है हम जानते हैं कि मांगे पकर और पूर्ती वकर एक दूसरे को जांकाटते हैं तो म lequel संदुलित कीमत होती है मानलीजीये किसी कारण से यह भणग हो जाता है ईविन्दू यह भणहो मात्रा बढ़ जाता है संदुलित बरबर है और यह हम ऑस दाथ है कि बंग वहने के प्रिणाम शुरूब अगर है किमत कि मात्रा बढ़ जाती है किमत बढ़ जाती है तो एसी इस्तिती में उन्ची किमत पर है पूर्थी की मात्रा मांग मात्रा से अधिक जाएगी कि यहां कि यहां क्या है मांग तो यह इस बिंदू पर है और पूर्थी यहां है तो मांग से पूर्थी जाता है यादि पूर्थी आधिक है पूर्थी आधिक होने कि होने से पूर्थी अगर जाता है तो इसका मतलब किमत गीरेगी इसकी और आएगी और इसके विप्रीत है अगर एक किम्मत नीची हो जाती है इस किम्मत पर यहां पूर्ती कम है और मानवात्रा जादा है मानवात्रा जादा होने के कारणे किम्मत बढ़ेगी मानवा अगर बढ़ती है तो किम्मत बढ़ेगी तो संतुलन की से और जा रहा है इस दरब जा रहा है यह संतुलन की अवस्ता प्राप्त होती है यानि इस गतिमाने सम्मे की ओर हो रहा है पहले वाली संतुलित किम्मत भंगो करे घट जाती है इसमें आर्थी कायां एसंतुलन की स्थिति से संतुलन की स्थिति की ओर गतिमान होती है आर्थी की कायां एसंतुलन यह संतुलन है से संतुलन की ओर गतिमान होती है आर्थी की कायां इसे संतुलन या स्टेबल एक्विलवरियम है क्या ये स्टेबल इक्विलवरियम है इसके विब्रीद ये ती संतुलन इस्तिति के भंग होने पर और ती काईया इससे दूर चलती चाहती है में आगे चलती है इसे इदर इधर तो उसे ए इस्तिर संतुलन अनस्टेबल इकल्वर्य में का जाता है अगर समझ में कि अगर इस तरफ आ रहा है संतुलन तो यह तो स्टेबल है और इतर इस तरफ जा रहा है जाते हैं जैसा की पहले समझाया है बताया है आपको की उपभोगता की संतुलन की इस्तिती में उसकी आमदनी रूची ए रूची अन्यवस्त्यों की केमतें आधि को ए परिवर्तित मान लिया जाता है इसी परकार उत्पातक के संतुलन में साथ उनों की कीमतों टेक्नोलोजी आधि को इस्तरमान लिया जाता है और सास्तर में मुख्यत है हम दो परकार के संतुलनों का अध्यन करते हैं कितने प्रकार के संतुलनों का अदेन करते हैं दो प्रकार के संतुलनों का प्रकार छेयर एक ऋंसिक ऑख्यक ऑगने इंप दिनकुल से लीपीनल याँ कटसे पूल लरे पैदा ये, एक संतूलन है, उस संतूलन को कहते हैं, जो एक व्यक्तिक एकाई, एन इंडिविज्वेल यूनेट, एक व्यक्तिक एकाई, और अथ्वा, अर्थ्वेस्ता का एक उबबार, एक सबसेक्शन ओब दा एकोनोमी, बाहर से उसके लिए दिवी तसाओं के फल सुरूबे प्राप्त होती है, इस प्रकार इसमें दो बाते द्यानटने योग्य होती है, पर्थम क्या है, आशिक संतूलन का समन्द व्यक्तिक एकाई, व्यक्तिक उब भगता या व्यक्तिक फ्रमसे होता है, अत्वा आर्थ्वेस्ता के एक उबबाग से होता है, जैसे एक उद्योग, एक उद्योग, द्वित्ये, इन आर्थी की काईयों के लिए बार से कुछे दीवी दसाएं होती है, जिसकी अमसार इनको अपना समायोजन करना होता है, उबबहताओं, फ्रमों, वे उद्योग के समक्स पाई जाने वाली दसाओं के बदल जाने से वे संतुलन की नई दिशाओं की ओर जाने का प्रियास करती है, अंसिक संतुलन अब ये कब ये उप्यूखत माना जाता है, जब ये आर्थी काल चल एक फरम या एक उद्योग तक सीमित होती है, क्या एक फरम या एक उद्योग तक सीमित होती है तब आंसिक संतुलन उप्युक्त माना जाता है जैसे एक जर्पुर में एक कार खाने में सर्मी काड़ दाल कर देते हैं तो यह कैसे संतुलन हुआ आंसिक संतुलन करना और दो नमबर करका उप्यूख संतुलन जाते है किक आर्थ कं पर्थम कर्म के प्रभाओं का देन कमाना तो यह तोगा अजिक संतुलन ड़ी के काते हुआ उसको अहां की एक अवे संतुलन सामने संतुलन ने उस समय इस्थापित होता है जब सभी वेक्तिक आर्थ की काईयां तथा अर्थवेश्था के सभी उबभाग सब सेक्षंज एक सभी संतुलन की इस्थिती प्राप्तकरते हैं एक साथ सभी संतुलन की उदारना सभी आर्थिक काईयों वेश्थवेश्था की सभी वागों की प्सपरें अंत्रनिल्वर्ता इंडेपेंडेंची को सपश्च करती है आपस couleur उद्योगों की इंडेपेंदेंची को सबश्च करती है एक गर्थ वैस्तानी उदान के लिए उदान के लिए समझो सरकार द्वारा यूद सामगरी बढाने का निर्णे लेती है या प्रभाव क्या होता है सरकार द्वारा यूद सामगरी बढाने के निर्णे का प्रभाव देखना है, निर्ने का परभाव, और इसमें संतुलने देखने हैं, आंसी के और समने, आंसी के और समने, संतुलने, संतुलने देखना है, जब सरकार युद का अधिक समान बनाने का निर्ने करती है, तो पहला परभाव तो इस पात उद्योग पर पढ़ता है, इस पात उद्योग पर, उससे आंसीक संतुलन के अंतरगते लिया जासकता है, यह उद्योग का, यह उद्योग पर रहन है, तो आंसीक संतुलन के अंतरगते इसका अधिने किया जाता है, क्योंकि हमें सर्वे परतम इस पात के मुल्यों, उत्पादने, इस उद्योग के मुनभ़े, इसमें उत्पादन के साधनों के प्रियोग या उप्योग, वे उनकी कीमतों आदिपर विचार करना होता है, इस पात उद्योग के, यानि मुल्य, उत्पादने, मुनभ़े, जिससे अन्य उद्योगों वह आर्थी किरियाओं में भी अल्चले होने लगती है इसके प्रिणाम शुरूप यह उद्योग है लेकिन इसके प्रभाव दूसरे उद्योगों पर भी पढ़ते हैं कि इस पाथ के स्थानापन पदार्थों यानि सबस्टिटूट की भी मांग बढ़ती है इसके कारण जिससे अल्चले का दायरा निर्म तर्वय उत्रोत्रे बढ़ता चला जाकता है सबस्टिटूट गुर्षी से प्रभावित होगी अन्त में यह प्रभाव संपूर्ण अर्थोष्टा में फैल जाते हैं यह प्रभाव इस पाथ को यह उद्यों किये सबस्टिटूट गुर्षी पर पढ़ता है वह संपूर्ण है वह इकोनोमी पर इसका प्रभाव पढ़ता है संपूर्ण अर्थोष्टा पर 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 प्रभाव पढ़ने के कारण इसका अंत्रगत्य और अंत्रगत्य जाएगा तो यह आशीक संफ़ूलन और संवमनेशंतूलन ईक उद्योग का उसर्फवस्ता का अर्थवस्ता के बागों का आशीक संफ़ूलन अज हुआ है कि पाउसियल केमेड समनेसेंभ्लेट में अपसमें कोई तो दोए अपसर को रोद नहीं हुआ कि हमाज शिख संतुलन से प्राणम करते हैं यह संसी पूल दो और से और दीरे-दीरे आगे बड़ते जाते दीर दीरे-दीरे आगे बड़ते गए इसमें एक निरंतलता हुए पर कड़ी पाई जाती है , यानि कड़ी हो गई इसका अँद्यों के पर परभाव को देकर इस्वाद पर उद्यों के परभाव को देकर दिवतीय उखरम तिर्थिय करम म lions प्रभाव देखते हैं एक प्राम के संटूलन है एक प्राम की संटूलन से एक उद्योग के जाते एक Арथ कि प्रतन से चाहिए यहाँ के पूर्ण परती्स अने यह को परदती्ट्र देगे कि इस प्रेंगे कि उल्सकी हैं को सपोन अद्यां करके प्रिणाम निकालते हैं कि इस परकार आजिक संथूलन से सामने संथूलन ऐसा है की तरफ बढ़ने का प्रिया से भूंतरे जारी रहता है को अमने क्या पटा संतूलन किया एक और दो मुख्या संतूलन ऐह एक व्यक्तिक कर्ति और आंसी को अब बोगता व्यक्तिख प्रमादीका देन करते और समाने संतूलन में आशी संतूलन से दिरे दिरे हमें समाने संतूलन की ओरे चले जाते हैं संपूर अर्थवस्ता का अधेन करते हैं तो आज हमने संतूलन का अधेन किया आपने सुना इसकी लिए आपको धन्यवाद